अच्छा यहाँ पर अब माइक बंद कर रखा था मैंने। हेलो यार, आवाज आ रही होगी तो प्लीज बता देना फटाफट से, ताकि हम लोग फिर आगे पढ़ाई शुरू कर सकें। उम्मीद करता हूं कि आप बच्चे प्रिपरेशन करके आए होंगे। जीके थोड़ा सा टफ है, ठीक है बेटा। मॉडल पेपर में थोड़ा टफ क्वेश्चन डाल भी रखा है मैंने, क्योंकि ऐसा है कि मॉडल पेपर है तो आप देखोगे तो मॉडल पेपर थोड़ा टफ रहता है, तो इससे ये रहता है कि आपके अंदर और मोटिवेशन आएगा और पढ़ना है। आसान डाल दूंगा, सारे क्वेश्चन बन जाएंगे, आप पढ़ाई लिखाई छोड़ दोगे। आगे बढ़ते हैं, बहुत लेट हो चुका है इसलिए ज्यादा बातें नहीं करेंगे, सीधा आगे बढ़ेंगे सवाल से। मैं एक बार हाय हेलो सबको बोल देता हूँ। हेलो आरजू, रोहन, इधर से फोन से बोल देता हूँ, फोन से ज्यादा आसान लगता है। यहाँ से क्वालिटी अच्छा कर लेते हैं ताकि आप लोगों को क्वालिटी अच्छा जाए। हाँ जी, hi Kartik, PP brothers, Benita, Sunil, Pooja, Saumya, Ravi, Rita, Ananya, Pratishtha, Rohan, चलो सबको हेलो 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 हेलो। आगे बढ़ते हैं, सवाल शुरू करते हैं, काफी लेट हो चुका है ऑलरेडी। वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि और भी जो ये डेमो जो मैं देता रहता हूँ, पढ़ाता रहता हूँ, वो छूटे ना आप लोगों से, ठीक है। ये मॉडल पेपर है, मॉडल पेपर डिस्कस करके जाएंगे तो सिलेक्शन गारंटीड है। कुछ बच्चे मेरे से पूछ रहे थे, अच्छा हाँ आप लोगों को बता दूं कि एडमिट कार्ड आ गया है, एडमिट कार्ड रिलीज हो चुका है, admit card admit card release हो चुका है। आप लोग कृपया करके जाएं और aissee.nta.nic.in पे वहां पर से आप लोग एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। अपना एप्लीकेशन नंबर देना है आपको और आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है, प्लस सिक्योरिटी पिन, जो सिक्योरिटी पिन नीचे दी रहती है, कैप्चा बोलते हैं जिसे, तो कैप्चा को जो फोटो रहेगा कैप्चा में लिखा रहेगा A B C D one two three whatever, उसको आपको डालना है और फिर उसके बाद आपको सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद एक अंडरटेकिंग आएगी, अंडरटेकिंग में कुछ नहीं करना है, अंडरटेकिंग में आपको बस बताना है कि आपको कोरोना है या नहीं है, आपके आसपास वालों को कोरोना है कि नहीं, या कोई खांसी कफ कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है आपको। वो अंडरटेकिंग सबमिट करोगे तो फिर आएगा डाउनलोड, डाउनलोड करिए एडमिट कार्ड, बहुत आसान है, उसमें बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं, उसके बारे में बाद में डिस्कशन करेंगे। पहले यहाँ पर जीके के बारे में बात करते हैं। बात कर रहा हूं मैं जीके जनरल नॉलेज का। जनरल नॉलेज में आगे बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन पूछ रहा है, who among the following writer of the Mother India book. Mother India book एक बुक है, काफी फेमस बुक है, इसकी ऑथर कौन है पूछ रहा, ऑप्शन दे रखा है Hans Unruh, Catherine Mayo, Rachel Aaron या फिर बेन एरोनोविच। इन चारों में से क्या है करेक्ट आंसर? मैं एक बार फटाफट से देख लेता हूं कि कितने बच्चे सही दे रहे हैं, कितने बच्चे गलत दे रहे हैं। अंजलि बी बोल रही है hi Ranratan, Vikram hi, Anjali B, Vikram, Anjali, Rajesh, tube, Kaushal, सरस्वती, गुड़िया, अंशुमन, प्रेमलाल, ट्यूब, आदित्य, अंशुमन। अंशुमन का सही आंसर रहता है जनरली, मैंने ऐसा देखा है। आदित्य, रीना, सरस्वती, ब्रूतो, प्रेमलाल, रीना हो गई और एक कौन था, रिहान हो गया। ये सारे बच्चे अच्छा पढ़ते हैं, पढ़ाई अच्छे से किया करो ऐसे ही। रीना भी काफी आंसर सही देती है। शिवांश मिश्रा, सुनील कुमार का भी अच्छा आंसर रहता है। पप्पल, उमा महेश्वरा, चलो सबका सही आंसर है, B is the correct answer. सबने बी बोला इसलिए मैं कुछ ज्यादा बातें नहीं करूंगा इस पे। Catherine Mayo is the author of the book Mother India, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, मदर इंडिया बुक किसने लिखा था? कैथरीन मायो ने। मदर इंडिया, मदर इंडिया के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है मैलेट। मैलेट शब्द किस स्पोर्ट से रिलेटेड है? कौन सा ऐसा स्पोर्ट्स है, कौन सा ऐसा खेल है जिससे मैलेट शब्द जुड़ा हुआ है? मैलेट शब्द, मैलेट, क्रिकेट, टेनिस, हॉकी या फिर पोलो? इसका आंसर बता दो फटाफट। और रेहान बोल रहा है सर मैं नेट is dead. कोई बात नहीं बेटा, बाद में देख लेना अगर लाइव नहीं अटेंड कर पा रहे तो। एगर, कसक, Aditya the best dancer, Ojas, Bhavna, Premlal, Pranav, Rupmai, Raunak, PB brother, Sachin, Pranav, Aditya, सबके आंसर्स हैं। सचिन, दीपक, वैशाली, रौनक राज, ट्यूब स्टडी, रीना देवी, अमन सिंह, ठीक है। देखो सुबह चौरसिया, सचिन शुक्ला, अभिनव, सबने आंसर दे दिया है। इसका करेक्ट आंसर सही है, आप लोगों ने बिल्कुल सही जवाब दिया है। पोलो, पोलो एक गेम होता है जिसको हम घोड़े पे खेलते हैं। घोड़े पे वो प्लेयर्स बैठते हैं और घोड़ा दौड़ाते हैं और साथ में एक स्टिक होता है। इस स्टिक का नाम क्या होता है? मैलेट। तो नीचे ग्राउंड पे बॉल होती है, उस बॉल को आपको ऐसे घोड़े पे चलते रहना है और स्टिक से मारना है और मार मार के गोल गोल करना है। जैसे फुटबॉल में गोल होता है ना, वैसे इसमें भी गोल करना रहता है, लेकिन यहाँ पर आप पैर से नहीं मार रहे, आप स्टिक से मार रहे हो बॉल को। छोटा सा बॉल रहता है, ज्यादा बड़ा नहीं, और घोड़े पे हो आप। तो ये गेम है पोलो, जिसमें वर्ड यूज होता है मैलेट। मैलेट उस डंडी का नाम है जिस डंडी से आप मार रहे हो, ठीक है। कुछ इस टाइप का दिखता है वो, ऐसा रहता है, और ये ऐसा कुछ, ऐसा कुछ रहता है, थोड़ा नीचे साइड हथौड़ा टाइप से मोटा सा रहता है थोड़ा। आगे बढ़ते हैं, 103 क्वेश्चन नंबर 103 क्या पूछ रहा है? Who among the following first person to take hat-trick in a World Cup? अब जो क्रिकेट देखते हैं भाई साहब, आंसर बता दो। क्रिकेट का क्वेश्चन आ गया। क्रिकेट में क्या पूछ रहा है? कौन पहला आदमी था, पहला इंसान भारत का, भारत का या कहीं का भी, ठीक है, जिसने सबसे पहले हैट्रिक मारा वर्ल्ड कप में? चेतन शर्मा, हार्दिक पांड्या, मोहम्मद शमी या फिर जसप्रीत बुमराह। तो चेतन शर्मा, पांड्या, शमी या फिर बुमराह, इनमें से कौन सा आंसर है? 103 का। बॉयज मैं आंसर एक्सपेक्ट कर रहा हूं, गर्ल्स से एक्सपेक्ट नहीं करूंगा इस क्वेश्चन का आंसर। बॉयज क्रिकेट देखते हैं, बॉयज को आंसर पता होना चाहिए।
वैशाली, संजय, शिवालय, वीडियो जल्दी वीडियो को लाइक करके 100 प्लस कराओ फटाफट से और वीडियो को शेयर कर दो दोस्तों के साथ। सुबोध, प्रेमलाल, किशन, भव्य, ट्यूब बिंदास, बहुत अच्छे बेटा, सबका सही, सबका आंसर अच्छा खासा है, सबने सही दिया, करेक्ट, बहुत अच्छा बेटा, आप लोग बहुत पढ़े लिखे हो। करेक्ट आंसर है A, Chetan Sharma. Chetan Sharma is the correct answer. Chetan Sharma ने हैट्रिक दिया था वर्ल्ड कप में, सबसे पहला इंसान है वो। आगे बढ़ते हैं, हैट्रिक समझ रहे हो ना, लाइक हैट्रिक एक साथ तीन, तीन को क्या बोलते हैं, हैट्रिक। आगे बढ़ते हैं, captain of Barbados, sorry capital, 104, capital of Barbados, Barbados का कैपिटल कौन सा है, नाम देख लो, नाम देख लो, नाम एक बार रीड कर दे रहा हूं, बताना आंसर। एंडोरा ला वेला, मानामा, ब्रिज टाउन या फिर नासुआ, इन तीनों में से, इन चारों में से कौन सा कैपिटल है? 104 का संजीव कुमार बोल रहे हैं सी, और Rakshit A, Sachin A, Sanjeev Kumar C, Rakshit, Anshuman, Pratishtha Shukla, Akulp Pandey, Anukalp Pandey, Rohit, Sachin, Shikha, Kishan, Reena, Rohit, Anshuman, बाकी बच्चे भी आंसर दो फटाफट से। 150 बच्चे हैं पर कमेंट्स बहुत कम आ रहे हैं, यानी कि ज्यादा बच्चे ध्यान नहीं दे रहे हैं। चलो बताओ इसका आंसर। अरे इतने कम हो गए, 128। आगे बढ़ो, चलो इसका सवाल का आंसर है, करेक्ट आंसर इज 104 का C, Bridgetown is the capital of Barbados. Barbados का कैपिटल है ब्रिज टाउन। वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक करते जाओ और आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं हम। सवाल नंबर 105, 105 पे पूछ रहा है how many number of bodies in UNO. UNO मतलब United Nations Organisation. United Nations Organisation में कितने नंबर ऑफ बॉडीज हैं, यानी कि कितने ऑर्गन्स हैं। वीडियो में मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है ऐप में, उसके हिसाब से आप आंसर बता दो कितने ऑर्गन्स होते हैं यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन में। Anshuman Kumar, Anil, Rupmai, Binita, H T gaming YouTube, Sanjeev, Aarju Rawat, Anil Kumar, PP, Banita, Shikhar, pizza gamer. ठीक है, आंसर ठीक ठाक दे रहे हो सारे, करेक्ट आंसर ज्यादातर सही दे रहे हैं, एक दो को छोड़ के सबका सही आंसर है। 6 इज द करेक्ट आंसर। 6, कितने? 6। यूनाइटेड नेशंस के 6 ऑर्गन्स हैं, बताया था ना सिक्योरिटी काउंसिल और एटसेट्रा एटसेट्रा गिनवा रखे हैं आपको। आगे चलते हैं 106, क्वेश्चन नंबर 106 पे। Which among the following introduced preamble in Constituent Assembly? Preamble आप लोगों को वीडियो में मैंने दिखाया था, याद होगा तो अगर ऐप में जो वीडियो है जिसका लिंक आपको ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पर से आप वीडियो देख सकते हैं ऐप में जाके। तो ऐप में द्रोण स्कूल ऐप में आपने देखा था AISSEE के चैप्टर नंबर 3 में कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में, और वहां पर हमने देखा था जीके में कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का एक प्रीएम्बल यानी कि जो फर्स्ट पेज है जिसमें लिखा हुआ है कुछ चीजें जिसको कोई भी नेता बदल नहीं सकता है। बाकी की बाकी कॉन्स्टिट्यूएंस, कॉन्स्टिट्यूशन क्या है? रूल बुक है। उस रूल बुक का पहला पन्ना प्रियम्बल है जिसको बदल नहीं सकते। बाकी चीजों को बदल सकते हैं नेता लोग, ठीक है, बाकी रूल्स को बदल सकते हैं, प्रियम्बल को नहीं बदल सकते हैं। प्रियम्बल का आ, किसने इंट्रोड्यूस किया था? कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली क्या थी? वो असेंबली थी आजादी के बाद जिसमें कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए मीटिंग रखी गई थी और कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि रूल बुक बनाया गया था जिससे देश चलता है। तो उसको इंट्रोड्यूस किया था। Option number A B C D में से किसने, नाम देख लो, बी आर अंबेडकर, राजेंद्र प्रसाद, सरदार वल्लभ भाई पटेल या फिर जवाहरलाल नेहरू। कुछ लोग सी बोल रहे हैं, कुछ लोग ए बोल रहे हैं, जवाहरलाल नेहरू बोल रहे हैं कोई। देखो यार इसमें थोड़ा डिबेटेबल रहता है 106 का क्वेश्चन का। कई लोग इसका आंसर जवाहरलाल नेहरू देते हैं, पर Jawaharlal Nehru is not the correct answer. Correct answer है बी आर अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर, ठीक है, भीमराव अंबेडकर ने दिया था। हालांकि इस टाइप के क्वेश्चंस में, इस क्वेश्चंस में स्पेशली ये पहले भी एक बार ये क्वेश्चन बहुत पहले पूछा गया था जिसमें से इसके दोनों आंसर सही किए गए थे, ए और बी को दोनों को, ए और डी को दोनों को सही किया गया था। लेकिन मेरे ओपिनियन में आपको कौन सा मार्क आना है? भीमराव अंबेडकर। प्रियम्बल उन्होंने इंट्रोड्यूस किया था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में। हाँ, जवाहरलाल नेहरू ने सपोर्ट किया था कि प्रियम्बल अच्छी चीज है रखो, पर उसको बनाया किसने था? भीमराव अंबेडकर ने। अगला क्वेश्चन एक zero one zero seven. Hello Atharva, Atharva ने आंसर दिया वन जीरो सिक्स का ए, ठीक है। रूपमय, रिदर, fun movement, movements, tube study, pizza. चलो देखो भाई सवाल 107, Irani cup is related to which game? कौन से स्पोर्ट से रिलेटेड है Irani cup? Badminton, football, hockey या फिर क्रिकेट? अरे बेटा इसका आंसर तो आपको पता होना चाहिए, इंडिया में इतना फेमस गेम है। करेक्ट आंसर मैं खुद ही बता दूं कि बता रहे हो? Anjali Singh seven एक one zero seven D, Shivansh, Dilay, Bindas, Ribha, Premlal, Sachin, tube study, Hitesh Kumar, Aarju, Rishabh, दिलाया। चलो सही, सबका आधे से ज्यादा बच्चों का सही आंसर है D is the correct answer, cricket. लड़कों क्रिकेट का आंसर गलत नहीं होना चाहिए आप लोगों का। क्रिकेट देखते हो ना, ज्यादातर बच्चे तो देखते ही होंगे, क्योंकि मैंने ऐसे देखा है इंडिया में ज्यादातर बॉयज क्रिकेट देखते हैं, यानी कि क्रिकेट के आंसर आने चाहिए आपको। आज के टाइम पे फुटबॉल भी काफी फेमस हो रहा है, रोनाल्डो, मेस्सी जैसे बड़े फेमस प्लेयर्स हैं जो फुटबॉल को फेमस कर रहे हैं। हॉकी और बैडमिंटन थोड़ा कम फेमस है आज के टाइम पे भारत में। हॉकी बहुत फेमस था जब हम गुलाम थे उस टाइम पे, भारत के तरफ से, भारत के साइड से मेजर ध्यानचंद खेलने जाते थे और वो दुनिया के बेस्ट प्लेयर थे हॉकी के। तो हॉकी को नेशनल गेम भी इसलिए बना दिया गया था भारत का, क्योंकि it is very unique and very proud thing कि हमारे देश का एक बंदा मेजर ध्यानचंद पूरे विश्व का बेस्ट प्लेयर था। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर 108 पे। Tropic of Cancer does not pass through which country? Tropic of Cancer कौन से देश से पास नहीं होता है?
ट्यूब स्टडी, रूपमय, जी के ट्रिकी दुनिया, सर नवोदय विद्यालय क्लास सिक्स का पेपर कब होगा? अप्रैल में है बेटा नवोदय का एग्जाम क्लास सिक्स का, अभी बहुत टाइम है। अभी सैनिक वालों को थोड़ा प्रेशर है क्योंकि एग्जाम कब है, संडे को है, पढ़ना है अच्छे से। अजय कुमार सर आपका कोर्स को दूसरे मोबाइल से पढ़ सकते हैं अगर वो वाला मोबाइल टूट गया है तो सर प्लीज। हाँ अजय कुमार आप दूसरे मोबाइल से भी पढ़ सकते हैं, बस उसमें जिस नंबर से आपने लॉगिन किया था फोन नंबर से, उसी फोन नंबर से लॉगिन करना पड़ेगा आपको। तो आपका फोन टूटा होगा, आपका सिम कार्ड तो नहीं टूटा होगा, है ना, तो आप कर सकते हो। उसके बाद ए डी दीपक, अंजलि, अंजलि क्या बोला है sir Pakistan is the correct answer. Pakistan, Anjali, मैं बता अंजलि नेट से सर्च कर रही है, अंजलि पक्का लिख के ले लो, क्योंकि चार ऑप्शन पाकिस्तान कहाँ है? अबे इन चारों में से करना है, इन चारों में से। गूगल करके आंसर मत बताओ बेटा, आपको एग्जाम में गूगल नहीं मिलेगा, फोन नहीं मिलेगा, वहां रट के जाना पड़ेगा। श्रेष्ठ गुप्ता बोल रहा है ईरान ए, एग्जैक्टली, बहुत अच्छे श्रेष्ठ। रक्षित, अंशुमन, अंशुमन का गलत है आंसर, बनीता सही है, रीना गलत, निशा सही। करेक्ट आंसर क्या है? Iran is the correct answer. 108 का करेक्ट है ए, ईरान। ईरान से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास नहीं होता है, इंडिया से पास होता है, इजिप्ट से पास होता है और अल्जीरिया से पास होता है। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर 15 पे आते हैं, 15, क्वेश्चन नंबर 15। 15 के आंसर बताओ फटाफट से बोलो। संदीप, शिवम, रीटा, प्रेमलाल, रूपमई, पीपी ब्रदर्स, आर्यन, चलो आगे। सवाल नंबर 109 क्या पूछ रहा है? Metallic coin first used in which state in India? देखो भारत हमारा देश जो है कितना भी प्राचीन हो, लेकिन मतलब ऐसा तो नहीं है कि जब से दुनिया बनी तब से मेटल्स होते थे, है ना। जो कॉइन्स तुम आज देखते हो मेटल के कॉइन, वो कॉइन पहले थोड़ी थे भैया, पहले तो मेटल ही क्या होता नहीं पता था, पहले तो आयरन ही डिस्कवर नहीं हुआ था, लोहा ही डिस्कवर नहीं हुआ था। तो मेटेलिक कॉइन सबसे पहले भारत के किस स्टेट में स्टार्ट हुए, ये सवाल पूछ रहा है। ऑप्शन है Bihar and eastern UP, UP मतलब उत्तर प्रदेश, सदर्न इंडिया मतलब कि साउथ पार्ट इंडिया का, वेस्टर्न इंडिया भारत का वेस्ट पार्ट जिसमें राजस्थान, गुजरात वगैरह है, सेंट्रल इंडिया यानी कि मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और ये सारे पार्ट्स। इनमें से कौन सा आंसर 109 का, 109 का? मृणल, भव्य, आरजू, सचिन, शिवालेज, बोरुटो, बेनीता, रीना, चलो सही है। कुछ बच्चों का सही है, कुछ का गलत है, ज्यादातर बच्चे गलत दे रहे हैं मेरे को ऐसा दिख रहा है। करेक्ट आंसर इसका मैं बता देता हूँ, ओजस का डी है, आयुष इंडियन, वेस्टर्न इंडियन, नहीं नहीं भैया नहीं, करेक्ट आंसर एक सौ वन जीरो नाइन का ए, बिहार और ईस्टर्न यूपी में सबसे पहला मेटेलिक कॉइन था। याद रखो बेटा, प्राचीन काल में भारत में सबसे ज्यादा डेवलप्ड स्टेट बिहार था।
बिहार में ही गौतम बुद्ध ने अपने ज्ञान प्राप्ति की थी, बिहार में ही वर्धमान महावीर जैन धर्म की स्थापना किए थे, वहीं पर मौर्य एम्पायर का, अशोका, ये सब का एम्पायर, ये सब कहाँ का था? बिहार का था। आपने आर्यभट्ट का नाम सुना होगा, आर्यभट्ट भी क्या था? बिहारी था। तो पास्ट में बिहार बहुत ज्यादा डेवलप था। अभी तो हालांकि बहुत हालत खराब हो गई बिहार की, बट आज भी देखोगे तो बिहार के बच्चे काफी मैथ्स वगैरह में काफी इंटेलिजेंट होते हैं। आगे बढ़ते हैं, एक बिहारी सौ पे भारी है ना। <laughs> अब ऐसा मत सोचना कि मैं बिहारी हूं, मेरे दोस्त बहुत सारे बिहारी हैं, इसलिए मुझे पता है बिहारियों का मैथ्स अच्छा होता है। अगला सवाल है, cryolite is mainly found in which country? Cryolite material कौन से इन कंट्रीज में फाउंड, फाउंड होता है, मिलता है ज्यादातर अमाउंट में? कनाडा, आइसलैंड, ग्रीनलैंड या फिर Norway? Saumya, I am from Bihar. चलो बहुत अच्छे बेटा। Fun movement movement, Aarti, Premlal, Sachin, Kesak, motivational minutes, hello Sachin, Rupmai, Atul, Arju, Saumya, Hariom, Shikhar, Shikhar Bihar से, रेहान, रूपमई, शिव यादव, वासु चौहान, हरिओम, सुगुना, श्रीमत। चलो बहुत लोगों का नाम आ गया, बहुत सारे कमेंट्स आ चुके हैं। करेक्ट आंसर मैं बता देता हूं, कुछ लोगों का करेक्ट आंसर है, जैसे कि श्रेष्ठ गुप्ता ने आंसर दिया है, करेक्ट आंसर है। संजीव का गलत है, रीना का गलत है, अंशुमन का गलत है। अंशुमन बेटा थोड़ा पढ़ के आओ, आजकल गलत आंसर देने लगे हो आप। करेक्ट आंसर क्या है? 110 का करेक्ट आंसर है सी, ग्रीनलैंड। ग्रीनलैंड एक देश है जहां पर क्रायोलाइट बहुत ज्यादा प्रेजेंट होता है। एक इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं, ग्रीनलैंड का नाम ग्रीन है, है ना, लेकिन वो ग्रीनलैंड पूरा बर्फ से ढका हुआ है। और आइसलैंड के नाम में आइस आता है और आइसलैंड में पूरा ग्रीन है, मतलब लाइक घास फूस है, पेड़ पौधे हैं। अब पता नहीं लोगों ने, अंग्रेजों ने ऐसा नाम क्यों रखा हुआ है ग्रीनलैंड, जो एक्चुअल में बर्फ से ढका हुआ है उसको ग्रीन बोल दिया, और जो एक्चुअल में ग्रीन है उसको बोल दिया आइसलैंड, पता नहीं क्यों। ठीक, तो ये ध्यान रखना है कि ग्रीनलैंड में क्रायोलाइट पाया जाता है और ग्रीनलैंड बर्फ से ढका हुआ है। नाम पे मत जाना, नाम उल्टा रखा हुआ है इन दोनों कंट्री का। अगला है retreating monsoon occurs during which month. Monsoon का जो महीना होता है, देखो मॉनसून क्या होती है, हवाएं होती हैं जो बारिश लेके आती हैं अपने साथ, वो हवाएं आती हैं कुछ महीने तक, फिर वो वापस चली जाती हैं। तो कौन से महीने में वापस चली जाती है भारत में? ऑप्शन है नवंबर, सितंबर, अक्टूबर या फिर दिसंबर। 111 का आंसर बता दो फटाफट। D September, children's world, B Hariom, hi Subodh, Hariom, children's world, Ravi. Answer नहीं पता क्या बच्चों को? आज ज्यादा आंसर नहीं आ रहे लग रहे हैं, फटाफट बताओ, कुछ कुछ टाइप करके बता दो मेरे को। ऋषभ, पीयूष, आरती, रक्षित, रूबी, त्रिवेणी, नागेंद्र, ज्यादातर बच्चे बी बोल रहे हैं। बी करेक्ट आंसर नहीं है बेटा, correct answer is October. October is the correct answer, C. October के महीने में मॉनसून वापस रिट्रीट हो जाता है, रिटर्न हो जाता है, उसको हम बोलते हैं retreating monsoon occurs in October month. आगे चलते हैं सवाल में, ला-, आ, 112 क्वेश्चन है। Doctor M S Subbulakshmi, doctor M S Subbulakshmi related with, Subbulakshmi जो है वो एक बहुत फेमस आर्टिस्ट हैं, किस चीज की आर्टिस्ट हैं? हिंदुस्तानी म्यूजिक, ध्रुपद, कथक या फिर Carnatic classical music. Premlal, Rita, pizza, Prem, Premlal Gupta, Aarti, fun moments moments, Yamuna, अ, Rupamai, Shivansh, Premlal, Rita, Priyanshu, Hariom, Avish, Golu Yadav, Boruto, Rupmai, pizza gamer, Abdul मन मनियार, सुगुना, शांति मेहता, प्रियांशु, बूटी, बंटी, अ, शिवांश, पीपी ब्रदर्स। चलो बहुत सारे कमेंट्स आ गए हैं, सबके नाम तो नहीं रीड कर पाऊंगा मैं। ओजस, बिंदास गेमिंग, आदर्श राज, ठीक है। देखो हैकर जी सबको देखो, रेहान गेमर्स, डीप ब्लॉक्स, इसका करेक्ट आंसर क्या है? ज्यादातर बच्चे गलत दे रहे हैं, मतलब इस आन-, इस, इस सवाल में ये सवाल शायद टफ था। टफ था क्या? आंसर गलत दे रहे हो इसलिए मैं मान के चल रहा हूँ टफ था। इसका आंसर है Carnatic classical music. Carnatic classical music, Carnatic का मतलब समझा दूंगा पर पहले याद कर ले लो। M S Subbulakshmi, M S Subbulakshmi is related to Carnatic classical music. Carnatic मतलब होता है, कार्नेटिक मतलब होता है साउथ इंडियन, समझ लो, अ, मतलब एग्जैक्ट मीनिंग नहीं है पर कार्नेटिक वर्ड का मतलब होता है साउथ इंडियन क्लासिकल म्यूजिक, ठीक है, क्लासिकल म्यूजिक। तो यहां पर देखोगे आप लोग तो आपको समझ आएगा कि कार्नेटिक क्लासिकल म्यूजिक से रिलेटेड है, यानी कि साउथ इंडियन क्लासिकल म्यूजिक से रिलेटेड है सुब्बलक्ष्मी। नाम से ही पता चल रहा है कि she is from South India. आगे चलते हैं, सवाल नंबर, सवाल नंबर 113 पे आते हैं। कशक, शिवांश, प्रेमलाल, निखिलेश, पिज्जा, लाइक बढ़ा दो यार, 138 हुआ है, लाइक को फटाफट 150 पार करा दो, जल्दी वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर नए हो तो, चैनल सब्सक्राइब करना जरूरी है। द्रोण स्कूल की फैमिली को बड़ा करना है ना, अभी कितनी है हमारी फैमिली देखते हैं एक बार। अभी हमारी फैमिली 3,41,000 पे है, इसको 3,50,000 पहुंचाना है एग्जाम से पहले। दोस्तों से शेयर कर देना, कहना सब्सक्राइब कर लेंगे। सर टेक my name Ujjwal Kumar, ये लो ले लिया आपका नाम। Carnatic classical music, Shesh Gupta, late answer आ रहा है, पहले से आंसर दो, आगे बढ़ चुके हैं हम लोग। सवाल number 113, which case Ram Prasad Bismil related to, याद करो राम प्रसाद बिस्मिल याद है? नाम बताया था कहानी कभी ऐप में जब पढ़े थे, कहानियां सुनाई हैं ये सब सारी, ठीक है। राम प्रसाद बिस्मिल जो थे वो कौन से कॉन्स्पिरेसी में इन्वॉल्व थे? Alipore conspiracy, Kakori conspiracy, Kanpur conspiracy या फिर मेरठ कॉन्स्पिरेसी। ये कॉन्स्पिरेसी क्या था? ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट। ये जो इंसान है हमारे, जो क्रांतिकारी, हमारे जो रेवोल्यूशनरिस्ट हैं राम प्रसाद बिस्मिल, इन्होंने क्या किया था? अंग्रेजों के खिलाफ एक कॉन्स्पिरेसी की थी अंग्रेजों को मार के भगाने के लिए। कौन सी कॉन्स्पिरेसी थी, नाम पूछ रहा है। ऑप्शन नंबर अंशुमन, आरजू, पिज्जा, मोहम्मद असलम, सही बोला है मोहम्मद जी ने। भारत, निंगा, आरजू, अंशुमन, पिज्जा, प्रहस्त, पारस, आरती, निखिल, अंशुमन, आरजू, दीपक, शिवांश, पारस, सुबोध, भव्य, ठीक है। आंसर बता देता हूं, कुछ ने बोला कि डोंट नो, ठीक है कोई नहीं बताऊंगा। बर्गर गेमर्स, मुस्कुराओ क्या गम है, जिंदगी में टेंशन किसको कम है, अच्छा या बुरा तो केवल भरम है, जिंदगी का नाम ही कभी खुशी कभी गम है। वाह वाह बर्गर गेमर्स, वाह वाह, पता नहीं कहाँ से चेपते हो तुम, इंटरनेट पे सर्च करके बड़ा बड़ा ही अच्छा चेपते हो। चलो इसका आंसर बता देता हूं मैं फटाफट से। इसका करेक्ट आंसर है काकोरी कॉन्स्पिरेसी। काकोरी कॉन्स्पिरेसी जो था वो Ram Prasad Bismil is related to that conspiracy. दो कॉन्स्पिरेसी के लिए फेमस है राम प्रसाद बिस्मिल। एक तो यहाँ पर ऑप्शन दे रखा है काकोरी कॉन्स्पिरेसी, दूसरा है मणिपुरी कॉन्स्पिरेसी। मणिपुरी कॉन्स्पिरेसी के लिए भी Ram Prasad Bismil is famous conspiracy, ठीक है। इसमें अगर मणिपुरी दिया रहता है काकोरी के जगह भी तो आप क्या आंसर मारते? मणिपुरी मारते, क्योंकि इन दोनों में राम प्रसाद बिस्मिल का नाम आता ही आता है। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर 114 पे। अकबर बुलंद दरवाजा विक्ट्री ओवर, अकबर बुलंद दरवाजा विक्ट्री ओवर कौन से, कहां पे इन्होंने विक्ट्री पाई थी? गुजरात, असीरगढ़ फोर्ट, पानीपत बैटल या फिर चित्तौड़गढ़ फोर्ट। फोर्ट मतलब समझते हो ना, महल जो होता है ना, फोर्ट, किला, किला, फोर्ट मतलब किला, किला समझते हो ना, राजा लोग का होता था किला जहां पर रहते थे। Bunty Nayak, Rehan gamer sir my net is gone in, क्या my net is gone in Khandar, sir I am late. कोई बात नहीं संतोष, वेलकम, लेट होने से कोई बात नहीं है, पुराने से देख लेना बाद में, अभी प्रेजेंटली लाइव पे रहो, पुराना जो छूटा है बाद में वीडियो देख लेना। Prahast Kumar sir I am from Navodaya Vidyalaya, very good Prahast. Sonam Yadav sir मेरा नाम लीजिए, न्यू स्टूडेंट। शिवेन, शिवेन यादव, चलो शिवेन यादव चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नए हो तो आप। फैमिली को बड़ा करना है ना, तीन लाख चालीस इकतालीस हजार, three lakh forty one thousand है, थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड पहुंचाना है। सीबीसी गुजरात, ठीक है, कुछ बच्चे सही दे रहे हैं, कुछ गलत दे रहे हैं, पर ज्यादातर का आंसर वेरी कर रहा है, यानी कि ये क्वेश्चंस भी नहीं पता था। इसका करेक्ट आंसर रट लो, गुजरात। अकबर बुलंद दरवाजा विक्ट्री ओवर गुजरात, गुजरात में जीता था, गुजरात को जीत गया था किन्होंने? अकबर बुलंद दरवाजा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ 115। What is the capital of Ghana? Ghana एक कंट्री है, उसका कैपिटल कौन सा है, नाम देख लो। तिराना, तबलीसी, अकरा या फिर अद्दिस अबाबा। अजीब अजीब नाम है, अफ्रीकन कंट्रीज है तो अफ्रीका, अफ्रीका वालों का जानते हो ना, हुलाला हुलाला करते हैं, तो उनका थोड़ा नाम भी ऐसे ही रहता है, ठीक है। अ, सर I am Shreyas, मैंने I full form of Sainik school. बहुत अच्छे बेटा गणेश, सॉरी श्रेयस, अच्छे से एग्जाम देना। श्रेष्ठ फिर आंसर लेट दे रहा है बेटा, क्या कर रहा है, जल्दी आ, सही पे टाइम पे दो आंसर, मैं आगे निकल जाता हूँ फिर आंसर देते हैं। रेहान सी, अ, निंगा, Hena Saini, sir please O M R sheet का वीडियो Sainik School. O M R sheet का बेटा ओ एम आर शीट अवेलेबल है नहीं मेरे पास और इंटरनेट पे मिल भी नहीं रहा कहीं पर, अदरवाइज मैं ओ एम आर शीट पे वीडियो बना के डाल भी देता मैं, ठीक है। नॉर्मल ओ एम आर शीट मिल जा रहे हैं जो आप दुकान से खरीद सकते हैं, पर Sainik School वाला ओ एम आर शीट तो अभी नहीं मिल रहा है कहीं पर। अ, Shivansh Mishra, Saraswati Singh Parihar, अ, Rajkumar, I am new student, welcome Raj. Video को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अ, लाइक जल्दी से 200 पार, पार करा दो, 200 पार करा दो, 164 ऑलरेडी हो चुका है। आगे बढ़ते हैं, सवाल इसका आंसर मैं बता देता हूं। राजकुमार वेलकम, हार्दिक, अंशुमन, पारस, सब कोई देखो यहाँ पर इसका आंसर क्या है करेक्ट। घाना का कैपिटल है Accra, Accra is the correct answer. Ghana का कैपिटल है Accra. 116, question number 116, which of the following mountain passes are not in India? Bharat में कौन सा माउंटेन पास नहीं है इन चारों में से? रोहतंग पास, खैबर पास, बारालचला पास या फिर लिपुलेख पास। क्वेश्चन थोड़ा सा टफ है क्योंकि ये क्वेश्चन मेरे को ऐसा लगता है कि इन क्वेश्चन का आंसर शायद इसको बच्चों को ज्यादा नहीं पता होगा कौन सा पास इंडिया से पास नहीं होता है। क्या टंग ट्विस्टर है ना, कौन सा माउंटेन पास इंडिया से पास नहीं होता है? रोहतांग पास, खैबर पास, बारालचला पास या फिर लिपुलेख पास। अ, श्रेष्ठ ने सही आंसर दे दिया है, श्रेष्ठ का आंसर कोई देख लेगा तो सही ही देंगे सारे। हार्दिक, आरजू, धीरेन्द्र, सुबोध, पिंकी, शिवांश। चलो क्या है सुबोध सर आपका फोन एम ट्वेंटी वन है? हाँ बेटा मेरा फोन एम ट्वेंटी वन है, नहीं एम ट्वेंटी वन नहीं, मेरा एम थर्टी वन है। अ, श्रेष्ठ गुप्ता जी आपने बताया नहीं कि आप कहाँ से हो। सुनील कुमार, श्रेष्ठ गुप्ता जी मतलब आप मेरे से पूछ रहे हो कि ये जो कमेंट करता है श्रेष्ठ गुप्ता उससे पूछ रहे हो? श्रेष्ठ गुप्ता जो कमेंट करता है उसका नाम श्रेष्ठ नहीं है, वो बस मेरे नाम से वो ऐसे ही मजे लेने आता है। मैं तो सूरजपुर छत्तीसगढ़ से हूँ। यार एक बार ये माइक को ना थोड़ा मैं इसके अंदर ले लेता हूँ, थोड़ा अच्छा लगेगा ऐसा लाइन। हाँ अब अच्छा दिख रहा ना, थोड़ा प्रोफेशनल लगना चाहिए है, तुम्हारा टीचर हूँ तो थोड़ा तो प्रोफेशनल रखना चाहिए ना, ऐसा अच्छा लगे थोड़ा, जेंटलमैन। हाँ भाई इसका आंसर है 116 का आंसर है B is the correct answer. Khyber pass is, Khyber pass is not, not present in India, Khyber pass Bharat से पास नहीं होता है। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर 117 पे, 117, सवाल number 117, who wrote the book gone with the wind?
गॉन विथ द विंड, हवा के साथ चल दिया, गॉन विथ द विंड किसने लिखा था? नाम देख लो, आनंद नीलकांतन, गीता सहगल, डोलस नोएल एडम्स या फिर मार्गरेट मिचेल। नाम बहुत कठिन कठिन है, मैं जान रहा हूं अंग्रेजों के नाम ऐसे ही होते हैं, उनको उनका नाम आसान लगता होगा, हमें मुश्किल लगता है, हमारा नाम उन्हें मुश्किल लगता होगा। अब श्रेष्ठ गुप्ता बोलना कितना मुश्किल है ना, तो वो आते होंगे तो उनको लगता होगा what is this Shreshtha Gupta, है ना, ऐसा उनको लगता होगा। वैसे हमको उनके नाम अजीब लगते हैं, बट अपने को तो नाम याद करना ही पड़ेगा। करेक्ट आंसर बताओ। रेहान डी बोल रहे हैं, रेहान इतने बार मैसेज मत कर बेटा, एक एक बार में मैं समझ सकता हूँ करेक्ट आंसर क्या आप बोलना चाह रहे हो, ठीक है। Lal Babu, I am new student, welcome Lal Babu, channel subscribe कर लो। सर मेरा नाम श्रेष्ठ है रियली, श्रेष्ठ गुप्ता बोल रहे हैं मेरा नाम श्रेष्ठ है रियली, श्रेष्ठ भी नाम है गुप्ता भी नाम है यार, ऐसा तो कोई इंसिडेंस हो नहीं सकता है, मतलब पॉसिबल तो है क्योंकि मैं अकेला श्रेष्ठ गुप्ता तो नहीं होऊंगा दुनिया में, बट देखते हैं, हो सकता है, मान लेता हूं बात श्रेष्ठ गुप्ता की कि वो श्रेष्ठ गुप्ता ही है। किशन, रेहान, शिवांश, रेहान ने सही दिया आंसर। मोहम्मद असलम, लिपू लेक बोल रहे हैं, लिपू लेक पुराना वाला था बेटा, वो गलत था, वैसे भी लिपू लेक आंसर नहीं है। करेक्ट पर प्रेजेंट पे आते हैं कमेंट्स में। लेट चल रहा है क्या मेरा वीडियो, तुम लोग इतना लेट कमेंट दे रहे हो। पूजा कुमारी, सचिन, हितेश, शिवांश, बरूटो, हितेश, प्रहस्त, स्टारो, निंजा सचिन गेमर, सुबोध चौरसिया, आनंद। सुबोध बोल रहा है मेरा भी एम ट्वेंटी वन है, नहीं बेटा मेरा एम थर्टी वन है, आपका एम ट्वेंटी वन है। रीना, दीपक, हितेश, पूजा कुमारी, चलो आंसर देख लो। ये कौन हंस रहा है इतना, बर्गर गेमर्स। आपकी सूरत मेरे दिल में ऐसे बस गई है जैसे छोटे दरवाजे में भैंस फंस गई है। वाह बर्गर गेमर्स, खाली पढ़ना लिखना आता नहीं है तुम है, पढ़ने लिखने आओ ना बेटा, मस्ती करने आते हो, कोई बात नहीं, बीच बीच में एंटरटेनमेंट होना चाहिए। बर्गर गेमर्स शायर बनेगा लगता है बेटा हमारा बड़े होके। लो भैया इसका आंसर देख लो, इसका आंसर है करेक्ट आंसर 117 का डी, रेहान ने सही आंसर दिया था। Margaret Mitchell is the correct answer. Margaret Mitchell ने लिखा है ये book gone with the wind, हवा के साथ चल दिया, ठीक है। अगला है nautical mile is unit of, mile word सुना ही होगा ना, किलोमीटर जैसा माइल होता है। फटाफट आंसर बताओ इसका, मास, वर्क, लेंथ या फिर एनर्जी, किस चीज का यूनिट होता है नॉटिकल माइल? 118 का आंसर बता दो। सर स्क्रीन ब्लर है and sir I am a girl, my name is Mansi sir, I am, मैं क्रिकेट देखती हूँ। ठीक है बेटा मानसी, मानसी आप अपना नाम मानसी रख लो ना, सुनील कुमार नाम से आपका आ रहा है तो मेरे मुंह से सुनील ही निकलेगा, मैं भूल जाता हूँ आप लोगों का नाम। सर श्रेष्ठ गुप्ता का रियल नेम प्रिंस है, अच्छा ठीक है, प्रिंस, प्रिंस है वो, श्रेष्ठ गुप्ता नहीं है, अच्छा ठीक है मानसी, थैंक्स बताने के लिए। आगे बढ़ते हैं सवाल में। दिलाया संजीव, Deepak, fun moment moments, Paras, Anshuman sir बहुत हार्ड है। हाँ अंशुमन थोड़ा हार्ड है पेपर यार, मैं काम करूंगा ना अगले बार से इजी पेपर लेके आऊंगा। अभी थोड़ा मैं हार्ड बनाने का मकसद ये है ना कि आप लोगों में मोटिवेशन हो कि और पढ़ना है जीके, ठीक है, डरने का नहीं है। मैं अगले बार एक काम करूंगा ना, सैंपल पेपर करा दूंगा, सैंपल पेपर नहीं sorry previous year, previous year तो बहुत आसान था, पहले के देखना ना क्वेश्चन, हलवा आता है हलवा, तुरंत बना लोगे तुम। किशन, रेनू, सुबोध, देखो टारगेट ये रखो कि मैथ्स में पूरे नंबर आने चाहिए, क्योंकि मैथ्स इजी है, सॉल्वेबल है, मैथ्स में लिमिटेड क्वेश्चंस ही पॉसिबल है, तो मैथ्स कर लो पहला। दूसरा इंटेलिजेंट टेस्ट में फुल नंबर लाने हैं, आ जाएंगे फुल नंबर इंटेलिजेंट टेस्ट में भी। इंग्लिश लैंग्वेज है भैया, बहुत इजी होता है, वो तो ले ही आओगे। लास्ट में बचता है जीके, जीके मतलब जीके प्लस साइंस, तो जीके वाला जो है ना वो टफ है, उसमें सबसे कम चांस होता है नंबर लाने का। क्यों, रीजन समझो इसका, क्योंकि जीके बहुत वास्ट है, इतना सारा इंफॉर्मेशन है जीके का, जनरल नॉलेज का, कुछ भी पूछ सकता है। इसीलिए जीके में तुम देखना ज्यादातर बच्चों के कम नंबर आते हैं compare to maths and intelligent test and language. तो मैथ्स, इंटेलिजेंट टेस्ट और लैंग्वेज में तो फोकस रखो, hundred out of hundred question solve होने चाहिए। एक आध दो क्वेश्चन नहीं बना तो कोई बात नहीं, जीके में चल जाएगा थोड़ा बहुत क्वेश्चन नहीं भी बना तो, क्योंकि बहुत बच्चों का नहीं बनता है, ठीक है। Nautical mile is the unit of correct answer है लेंथ। किलोमीटर जैसा होता है ना, किलोमीटर किसका यूनिट, लेंथ का, लेंथ नापते हैं ना किलोमीटर में, दो किलोमीटर तीन किलोमीटर, वैसे ही माइल से भी नापते हैं, पांच माइल दस माइल, कितना दूर है, चार माइल दूर है, दो माइल दूर है, ठीक है। तो nautical mile is the correct answer, nautical mile का यूनिट का करेक्ट आंसर है लेंथ। एक सौ nineteen, one hundred nineteen, Dravidian art, Dravidian art associated with, Dravidian art कौन से पीरियड से एसोसिएटेड है? पीरियड में हमारे अपने इतिहास को पीरियड में बांट रखा है, Mughal period, Sangam period, Mauryan period, Gupta period. तो जो जो एम्पायर्स डायनेस्टीज आई उनके नाम पे हमने पीरियड बना दिया कि इतना पीरियड इतना पीरियड, ये नाम है Sangam period, Mughal period, Gupta period, Mauryan period. इनमें से आंसर करेक्ट बता दो फटाफट। शिवान, सौम्य, बोरुटो, आयुष गेमिंग सर मैं पंद्रह साल का हूँ, मैंने Sainik School क्रैक कर दिया है सर, वो स्कूल में कोरोना के पेशेंट थे इसलिए घर पर बैठा हूँ। अरे बहुत अच्छे आयुष, अच्छी बात है कि आप अभी भी ये सब चीजें अटेंड कर रहे हो, आपका नॉलेज बढ़ता रहेगा। Welcome Ayush, welcome to Drone school family. Boruto, Sachin, Anshuman, Kanj, Paras, Sachin, Subodh, Arzoo, Saraswati, ठीक है आंसर ठीक ठाक ही दे रहे हो। और रेनू यादव का नाम यशिका है। बेटा आप लोग अपना नाम बताओगे तो मैं भूल जाऊंगा, अपना जो नाम है ना अपने ईमेल आईडी का जिससे आप कमेंट कर रहे हो उसी को बदल लो ना, ताकि मैं आप लोगों का नाम पढ़ पाऊं अच्छे से।
मोहम्मद असलम बोल रहे हैं गुप्ता पीरियड, सब अलग अलग आंसर ही दे रहे हैं। करेक्ट आंसर मैं बता देता हूँ 119 का Sangam period is the correct answer. Sangam period में द्रविडियन आर्ट एसोसिएटेड था, ठीक है। और जिसको भी ये पेपर टफ लग रहा है प्लीज डरने की जरूरत नहीं है, ये मेरा सैंपल पेपर है, मैंने टफ क्वेश्चन डाले इसीलिए थे ताकि तुमको थोड़ा एक आइडिया मिल जाए कि जीके इज लिटिल टफ, पढ़ना पड़ता है। तो अभी अगले बार से मैं कोशिश करूंगा प्रीवियस ईयर कराने की, प्रीवियस ईयर में आसान पेपर है, आसान सवाल आते हैं, तुम बता दोगे, ठीक। हाँ 120 सर आप Sainik School से पढ़े हैं तो आर्मी में क्यों नहीं गए, अश्विन पूछ रहे हैं। अश्विन बेटा एक्चुअली Sainik School में मैं था और मेरा, मेरे सारे दोस्तों का टारगेट था आर्मी या नेवी या एयरफोर्स में जाने का। मेरा इसलिए नहीं था क्योंकि मैं बचपन से ही साइंटिस्ट और टीचर बनना चाहता था। टीचर बन गया हूं और एक तरीके से साइंटिस्ट भी हूं क्योंकि मैं साइंस से बहुत सारी थ्योरीज वगैरह बनाता रहता हूँ, बहुत सारे रिसर्च कर रहा हूँ। तो मैं साइंटिस्ट और टीचर बनना था, बन गया मैं साइंटिस्ट और teacher, and I am happy for that. Army में मेरा इंटरेस्ट था, पर यह था कि आर्मी में भी मैं एक टीचर या फिर एक प्रोफेसर या फिर एक इंजीनियर की तरह जाना चाहता था। इसीलिए मैंने आईआईटी की परीक्षा दी, क्रैक किया एग्जाम आईआईटी का, जेई का एग्जाम मैंने क्रैक किया और मैंने अभी कॉलेज की इंजीनियरिंग की। और हालांकि मेरा मन था आर्मी में जाने का, पर मेरे घर वाले थोड़ा चाहते थे कि मैं घर पे काम करूं, इस वजह से मैं जा नहीं पाया, सॉरी फॉर that. पर आप लोग जाओगे, मेरा सपना आप लोग पूरा करोगे आर्मी में जाके। संतोष, भारत, उत्कर्ष, चलो सबका आंसर आ गया है। श्रेष्ठ गुप्ता एक बार ही कमेंट कर बेटा, बार बार कर रहा है। श्रेष्ठ का नाम क्या था भूल गया मैं, असली नाम आ, जो भी था। चलो सर आई लव साइंस, बहुत अच्छे बेटा सुनील कुमार मानसी, बहुत अच्छे बेटा मानसी। रीना बोली sir my father is in army man. Reena के पापा आर्मी में हैं, रीना के पापा को सैल्यूट है हमारे साइड से, हमारे देश की रक्षा कर रहे हैं रीना के पापा। जया मिश्रा सैनिक एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग है? नहीं जया, Sainik School के एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग नहीं है बच्चा लोग, इसीलिए एक भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है, सारे में गोले भर के आने हैं, तुक्का मार के आना है, गैस करके अगर नहीं पता आंसर तो छोड़ना नहीं है सवाल, ठीक है। Sir please take my name and my name is Kevin Chauhan, ले लिया केविन चौहान, ठीक है। चलो इसका आंसर है करेक्ट आंसर। अगला question, where is uni UNIDO headquarters? UNIDO capitals में होना चाहिए था, प्रिंटिंग मिस्टेक कर दिया मैंने। United Nations Industrial Development Organisation, ये कहां पर है? यूनाइटेड नेशंस का ही एक है, ठीक है। क्या है ये? इंडस्ट्री वगैरह के बारे में फोकस करता है कि हर देश में इंडस्ट्री डेवलप हो, फैक्ट्रीज बने बड़ी बड़ी। तो इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? न्यूयॉर्क, ब्रुसेल्स, वियना या फिर रोम। करेक्ट आंसर इसका है वियना। श्रेष्ठ ने सही आंसर दिया है, C Vienna is the correct answer. Ayush gaming, आप और दिनेश सर कैसे मिले? दिनेश कौन है बेटा? दिनेश सर dd sir की बात कर रहे हो क्या? dd sir का नाम दिनेश नहीं है। dd sir मेरे कॉलेज में थे, dd sir और मैं सेम कॉलेज से इंजीनियरिंग कर रहे हैं। dd sir ने भी जेई की परीक्षा क्लियर की थी, वो भी काफी इंटेलिजेंट इंजीनियर हैं। dd sir तो बहुत अच्छा पढ़ाते हैं ना, आप लोगों को बहुत मजा आता होगा।
स्टारो मैक्स एग्जाम कब होगा? एग्जाम एग्जाम नौ तारीख को है बेटा, एग्जाम कब होगा पूछता है। Sir take my name Rahul Raj. अच्छा हालांकि देखो यार, जिस तरीके से कोरोना बढ़ रहा है ना, ऐसा हो सकता है कि आप लोगों का एग्जाम पोस्टपोन्ड हो जाए। उम्मीद करो कि एग्जाम पोस्टपोन्ड ना हो, ताकि आप लोग बिना टेंशन के नौ तारीख के बाद फ्री हो जाओ। और एग्जाम पोस्टपोन्ड हो भी गया तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, हम आपके साथ जुड़े रहेंगे जब तक एग्जाम नहीं होगा, जब तक एग्जाम खत्म नहीं होगा, we are there for you guys, ठीक है। चलो अगला पढ़ते हैं। How many players are in there are in kabaddi? Kabaddi में कितने प्लेयर्स हैं? सिक्स, इलेवन, फाइव, सेवन। कबड्डी जो जो खेलता है उसको पता होगा कि कबड्डी में एक टीम में कितने प्लेयर होते हैं। संदीप बोल रहे हैं सर छुट्टी कर दीजिए, मैथ की क्लास है। कहाँ की, कौन सी मैथ की क्लास है बेटा? अच्छा नहीं नहीं नहीं, आज मैथ की क्लास नहीं है, ठीक है, मैथ की क्लास आज नौ बजे नहीं है, सौरभ सर क्लास नहीं लेंगे। पूजा, पूर्णिमा, सौरभ सर को मंदिर जाना पड़ गया किसी वजह से पूजा करने के लिए, तो वो नहीं ले पाएंगे आज क्लास। प्रिंस चौधरी, रेहान, रक्षित दुर्गापाल, हाँ रक्षित ने बोला प्रिंस चौधरी नाम है श्रेष्ठ गुप्ता का, ठीक है प्रिंस चौधरी। रिशु सुबोध, अरे 181 लाइक, लाइक बढ़ाओ यार, 200 पार कराओ जल्दी से, 175 लोग देख रहे हो, जल्दी कराओ। आगे बढ़ते हैं, सवाल number, how many players are in kabaddi, इसका आंसर मैं बता देता हूं। राम, आर्यन, किशन सारे सही आंसर दे रहे हैं। करेक्ट आंसर क्या है? 121 का करेक्ट आंसर है 7। कबड्डी के गेम में सात player, seven player are there in one team. Basketball में six player, sorry five player, basketball में फाइव प्लेयर, वॉलीबॉल में सिक्स प्लेयर, कबड्डी में सेवन प्लेयर, क्रिकेट में इलेवन प्लेयर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है सवाल नंबर 122। ज्यादा नहीं बचा है बेटा, क्लास अभी मैं खत्म कर दूंगा, जिनको भी हड़बड़ी है डिनर करने जाना है, सोना है, बस चार क्वेश्चन है, चार क्वेश्चन कर लो, उसके बाद घर चले, मतलब डिनर करने चले जाना। सवाल नंबर 122, और लाइक को बढ़ा के 200 पार कराओ जल्दी जल्दी से जल्दी। Which rivers flow into the Arabian Sea? Arabian Sea किधर है बताया था ना, हमारा ये प्यारा सा भारत का ये निचला वाला एरिया ऐसा दिखता है कुछ भारत का, है ना, यहाँ पर श्रीलंका है, ये वाला एरिया जो है नदी का समुद्र है, ये जो नदी बोल दिया गलती से मैंने, ये जो समुद्र है इसका नाम क्या है? अरेबियन सी, और इधर वाले का नाम है बे ऑफ बंगाल। तो अरेबियन सी में कौन कौन सी नदियां आके मिलती हैं, ऐसा पूछ रहा है सवाल में, क्लियर है? गंगा, नर्मदा, तापी या फिर दोनों नर्मदा एंड तापी। उत्कर्ष यादव डी, भव्य, रूबी, प्रदीप, एक भारतीय, Sachin, I love football, Mohammad Aslam, Deepak, Anmol, Rakshit, Utkarsh, Sachin, एक भारतीय, राम राघव, रक्षित, नीतू, अनमोल, सुबोध, किशन, रेणु, रिशु, सचिन, रीना, उत्कर्ष, आदर्श, अनमोल, भरत, भारत, राम, अशोक, सुबोध, एक भारतीय, किशन, सचिन, रीना देवी, सुबोध, रेणु यादव। चलो स्टारो मैक्स सबका सही, कुछ का गलत है कुछ का सही आंसर है, मैं बता देता हूं। 122 का करेक्ट आंसर है डी, नर्मदा नदी और तापी नदी दोनों के दोनों कहां पर जाकर मिलते हैं? अरेबियन सी में। और गंगा नदी कहां मिलती है? बे ऑफ बंगाल में। गंगा नदी बिहार वगैरह से पास होते हुए बे ऑफ बंगाल में मिक्स हो जाती है। ब्रह्मपुत्र नदी भी कहां पर मिलती है? बे ऑफ बंगाल में। ब्रह्मपुत्र नदी चाइना से आती है भारत में, पहले भारत से होते हुए जाती है ये बांग्लादेश में, और बांग्लादेश से फिर बे ऑफ बंगाल में ब्रह्मपुत्र। और सवाल में अरेबियन सी का पूछा था तो करेक्ट आंसर है नर्मदा एंड तापी बोथ। तो both B and C is the correct answer. Last के तीन सवाल हैं, फटाफट से करते हैं, उसके बाद जाएंगे, रेस्ट करेंगे, खाना खाएंगे, सोएंगे मजे से। Dash is the current chief minister of Karnataka. Karnataka के करंट चीफ मिनिस्टर अभी प्रेजेंटली कौन है? कर्नाटका एक स्टेट है साउथ इंडिया में। कर्नाटका में लोग कौन सी लैंग्वेज बोलते हैं? कन्नड़ बोलते हैं। कौन सी लैंग्वेज? कन्नड़। आंसर दो 123 का। रक्षित, अंशुमान, रक्षित सी बोल रहा है, उत्कर्ष, रिशु, बंटी, गोल कंप्लीटेड। हाँ बेटा बंटी, थैंक्स फॉर बताने के लिए। 200 लाइक्स के गोल कंप्लीट हो चुके हैं। अब मैं ज्यादा लाइक्स का डिमांड नहीं करूंगा, करने का मन करे कर लो, पर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सर पासिंग मार्क्स क्या है? अलग अलग स्कूल का बेटा पासिंग मार्क्स अलग अलग रहता है, कहीं 240 जाता है, कभी 250 जाता है। जनरल, ओबीसी, एसटी, एससी का अलग अलग होता है पासिंग मार्क्स, कट ऑफ वगैरह अलग अलग होता है, देख लेना। 200 प्लस तो स्कोर करो, कम से कम कोशिश करो। अगर 240, 230 ऐसा कुछ आ जाए, 250, 250 तक अगर आपके नंबर आ रहे हैं तो आपको मिल जाएगा Sainik School, ठीक है। सर प्लीज ना, एकांश, एकांश बोल रहा है मेरा नाम लिखो। बेटा नाम वाम मत लिखवाओ यार, यहाँ पर पढ़ाई करते हैं, ठीक है। बर्गर गेमर्स, जिंदगी में स्वागत किया था दिल खोल के, भाग गया था हमसे फकीर बोल के, अभी आते के मैसेज उन उस, उसके बोलता है दोस्ती कर लो आप बोल के, ओपी बोल के। वाह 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 वाह, अद्भुत अद्भुत। चलो इसका आंसर बताओ, कौन है करंट चीफ मिनिस्टर, कौन है? शेष गुप्ता बोल रहे हैं डी, वी सदानंद गौड़ा। आंसर यार फटाफट से बता दो, सारे अलग अलग आंसर क्यों दे रहे हो? आंसर अब मैं खुद डाउट में आ गया, एक बार मैं खुद ही चेक कर लेता हूँ। चीफ मिनिस्टर मेरे को जहां तक याद है इसका आंसर होना चाहिए मेरे हिसाब से बी एस येदियुरप्पा, लेकिन बच्चे अलग अलग आंसर दे रहे हैं इसलिए मैं एक बार कंफर्म कर ले रहा हूँ। Chief minister of, chief minister of Karnataka, मेरे को बच्चे ही डाउट में डाल दिए, क्या बात है, सर को ही डाउट में डाल दिया। सही तो बोल रहा हूं? नहीं सही नहीं है, सही नहीं है क्या? करेक्ट आंसर है। कर्नाटका का चीफ मिनिस्टर कौन है? इसमें से कोई भी ऑप्शन नहीं है। चेंज हो गया क्या अभी का? एक मिनट बेटा, मैं एक सेकंड देख रहा हूं ना। चीफ मिनिस्टर ऑफ कर्नाटका, अरे यार मैंने क्या पुराना वाला नाम दे दिया क्या इनको?
हाँ अभी रिसेंट में चेंज हुआ है। Prime minister sorry chief minister Karnataka का अभी चेंज हुआ है। आ, इसको इस क्वेश्चन को आप लोग काट दो थोड़ा देर के लिए, ठीक है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर इसमें ऑप्शन में नहीं मिल रहा है। आंसर करेक्ट है, चीफ मिनिस्टर है कर्नाटका का बासवराज बोम्मई। बासवराज बोम्मई लिख देता हूं यहाँ पर मैं, बासवराज बासवराज बोम्मई। मेरी गलती इसमें, मैं इसमें आंसर गलत नहीं हो पाया, क्यों, इसका रीजन समझो। ये जो सीएम है ये अभी चेंज हो गया है, ठीक है। पहले इसके सीएम कौन थे, बीएस येदियुरप्पा, अभी कौन बन गए हैं, बसवराज बोम्मई। इस वजह से मेरे से ये मिस्टेक हुआ इस क्वेश्चन में। आगे बढ़ते हैं, सवाल लास्ट के दो क्वेश्चन करते हैं। थोड़ा एम्बेरसिंग था मेरे लिए कि मेरे से गलत हो गया आंसर, ठीक है। ऐसा होता है क्यों पता है जीके में, क्योंकि जीके में हर चीजें बदलती रहती हर महीने, हर स्टेट में, अलग अलग स्टेट्स में कभी कोई नया सीएम आ जाता है, कोई नया गवर्नर आ जाता है, तो पुराना आपको बार बार रिवाइज करके याद करना पड़ता है, आपको पुराना भूलना पड़ता है, फिर नया याद करना पड़ता है कि वो नहीं है अब कोई और बन गया है। सवाल पे आते हैं 124, who is the governor of Punjab? Punjab का गवर्नर कौन है? प्रतीश बोल रहे हैं सर जनरल के लिए पासिंग मार्क्स क्या है? यार 200 देख लो यार, 250 240 इतना तो ले ही आओ कम से कम। अलग अलग यार देखो एग्जाम के बेसिस पे होता है, एग्जाम आसान आएगा तो कट ऑफ ज्यादा जाएगा, आसान और एग्जाम हार्ड आएगा तो हो सकता है कट ऑफ 220 पे आ जाए, और अगर आसान आएगा तो बढ़ जाएगा, 2050 2060 हो जाएगा, ठीक है। 2000 बोलता हूं यार, 260। डीप ब्रेथ। हाँ, अगर एग्जाम टफ आएगा तो कट ऑफ 202 10 220 ऐसा पहुंच जाएगा, 210 220 तक। एग्जाम इजी आएगा तो कट ऑफ बढ़ जाएगा 250 260 तक, ठीक है। इसका आंसर फटाफट से, who is the governor of Punjab, इसका आंसर मैं बता देता हूं, D is the correct answer, VP Singh Badnore is the governor of the Punjab. Raman Singh बोल रहे हैं सी इज द आंसर। क्या इसका भी चेंज हो गया क्या, ये पुराना गवर्नर ऑफ पंजाब, ये भी चेक करना पड़ेगा। पंजाब में भी अभी पॉलिटिकल थोड़ा इशू चल रहा है, एक तो पंजाब में इतना पॉलिटिकल इशू है, बार बार अलग अलग नेता आते हैं, अलग अलग चेंज होते रहते हैं। गवर्नर हालांकि यार ज्यादा जनरली बदलता नहीं है, इसलिए मैं ऐसा सोच रहा हूँ कि गवर्नर जो है वो बदलना तो नहीं चाहिए, पंजाब का जो पुराना था वही रहेगा। पर एक बार मैं फिर इसको भी चेक कर लेता हूं। पंजाब, हाँ भाई, पंजाब, गवर्नर ऑफ पंजाब कौन है? बनवारी लाल पुरोहित। इसमें ऑप्शन ही नहीं लिखा है मैंने गवर्नर में, इसके भी गवर्नर चेंज हुए हैं, अभी रिसेंटली ही चेंज हुए हैं, इसको भी आप लोग अपडेट कर लो। कौन है governor of Punjab? Governor of Punjab is बनवारी लाल लिख लो, बनवारी लाल कॉपी में लिख लो ये, ठीक है। यहाँ पर ऑप्शन मैं नहीं दिया था क्योंकि मैं, मेरे को पुराना डेटा याद था, मेरे को अभी नया डेटा मैंने चेक नहीं किया था। अभी आ, ये बने हैं लगभग दो चार महीने पहले की बात है, अगर सितंबर अक्टूबर में बने थे ये, ठीक है, जो जिनका नाम लिखने जा रहा हूं, इनका नाम है बनवारी लाल, बनवारी लाल पुरोहित, पुरोहित। पॉज करके एक बार वीडियो ये वाला नाम लिख लो, बनवारी लाल पुरोहित, ठीक है। इसको काट दो क्वेश्चन के ये जो चार ऑप्शन है। पंजाब का गवर्नर अब कौन है? बनवारी लाल पुरोहित। पहले कौन थे? वीपी सिंह। वीपी सिंह के बाद अब कौन बन गए? बनवारी लाल पुरोहित। लास्ट क्वेश्चन है, which is the first state in India to make its public school completely digital? ये ये सवाल एक बार और भी आ चुका है पहले, तो इसका आंसर पता होना चाहिए। हालांकि मैंने आपको नहीं कराया है, बट ये क्वेश्चन आसान है। करेक्ट आंसर है इसका केरला। केरला ने क्या किया है, अपने पब्लिक स्कूल्स, पब्लिक मतलब गवर्नमेंट स्कूल्स को पूरा डिजिटल कर दिया है। बोर्ड बोर्ड लगा दिए, डिजिटल बोर्ड, स्मार्ट बोर्ड, सारा चीज पढ़ाई एकदम टेक्नोलॉजी से कर दिया है, ठीक है। केरला सबसे ज्यादा लिटरेट स्टेट माना जाता है भारत का। लिटरेट मतलब सबसे ज्यादा पढ़े लिखे केरला में होते हैं। मैं नहीं कह रहा हूं कि सबसे ज्यादा टैलेंटेड, पढ़े लिखे मतलब लिटरेसी रेट वहां पर ज्यादा है, लगभग हर इंसान को वहां पर पढ़ना या लिखना आता है। बहुत अच्छे, सही, सबका सही आंसर है जिन्होंने सही दिया है। अशोक कुमार मिश्रा बोल रहे हैं आरआईपी पीएम ऑफ इंडिया है क्या? आरआईपी नरेंद्र मोदी? अभी क्या बोल रहे हो, डरा क्यों रहे हो भैया? मोदी जी को क्या हो गया? देखूं क्या मैं, सच में कुछ हुआ है क्या मोदी जी को? एक बच्चे ने लिखा है मोदी जी की डेथ हो गई। भाई साहब चेक कर लेते हैं यार, ऐसा कैसे हो सकते हैं? कहाँ यार डरा दिए थे अभी, धक किया था मेरा दिल। मोदी जी की डेथ कैसे हो जाएगी? कोई डेथ नहीं हुआ है, बच्चा डरा दिया मेरे को बेमतलब में, ठीक है। मोदी जी जिंदाबाद, मतलब मेरे लिए तो भाई, मेरे को तो बड़े अच्छे लगते हैं मोदी जी, किसी को अच्छे नहीं लगते होंगे तो मेरे से खुन्नस मत निकालना। चैप्टर हो गया खत्म, 125 क्वेश्चंस पूरे कंप्लीट कर लिए हैं। किसी भी सवाल में डाउट हो तो पूछ लेना। 123 और 124 को करेक्शन कर लेना। इसके करेक्ट आंसर क्या है? करंट कर्नाटका के चीफ मिनिस्टर कौन है अभी प्रेजेंटली? बसवराज बोम्मई, ये भी अभी कुछ महीने पहले ही बने हैं, 2021 में ही, 2021 में बने हैं। Banwari Lal Purohit is the governor of Punjab, ये भी तीन चार महीने पहले ही बने हैं, ठीक है। तो ये याद रख लेना, ये प्रेजेंटली बने हुए हैं। अगर इनमें से कोई क्वेश्चन आएगा तो मैं लिख के दे रहा हूँ 99% बच्चों का गलत होगा, क्योंकि 99% बच्चे बुक से पढ़ रहे होंगे और बुक में तो 2021 से पहले बना था बुक, तो बुक में तो ये प्रेजेंट वाला अपडेट किया नहीं होगा, ठीक है। चलो फिर करेक्ट आंसर हो गया, चलते हैं फिर, टाटा बाय बाय कर दूं मैं सबको, बाय, जाओ सारे खाना खा लो। प्रशुल यादव भी बोल रहे हैं मोदी की डेथ हो गई, अबे डरा क्यों रहे, कहाँ न्यूज में तो नहीं दिखा रहे हैं, बेमतलब मैं बोल रहा हूँ मोदी जी की डेथ हो गई, कहाँ डेथ हुई है?
पंजाब बीजेपी से मोदी हाँ कहाँ कुछ नहीं हुआ है ना, कुछ भी। कोई डेथ वेथ नहीं हुआ, न्यूज़ वाले दिखाते ना, न्यूज़ में कहीं दिखा नहीं रहा है। चलो टाटा बाय बाय, सैल्यूट मार देता हूँ एक बार, उसके बाद करेंगे tata bye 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 बेटा सबको बाय। प्रशु प्रंशुल बाय, प्रीति, रुद्र, राइडर, रेहान। <laughs> रेहान बोल रेहान बोल रहे हैं अरे किडनी अटैक दिलवाएगा दिलवाएगा क्या? चलो टाटा बाय बाय, सैल्यूट मार देते हैं एक बार। जय हिंद, भारत माता की जय।